ये रात के वख़ बनाते इसका नाम है शब माने रात देख माने वैसल ये रात के वख़ बनाने की डिश है इसकी इसले शब देख बोलते रात में पाटी वगरा हुए तो बनाते आपकोर्स श्रीमती सरला वैघ रे मनकोसम इंग्रेडियेंट्स रेसिपी ओकसर विवरिंचर कानी रेसिपील चेस सूपिस तेन अर्धाम होताया वी गोश के कोफते और मटर बनाते अब इसमें थोड़ इसमें कच्चा गोश मिलाकर उसको ग्राइंडर में पीस लेना बारी पीस लेकर उसके बॉल्च बनाकर बॉल्च तल के निकाल लेना फिर जो शल्जम है उसको गोल्डन ब्राउन करना शल्जम है ना तर्निब को जोड़ा बॉृुओब ego 알के जोड़ा प्राउन ठोड़ा थोड़ा चल लेना उसा फ्राय कर लेना प्लेक दे़ कर लेकलेना जिकाल में धैकनेंदाई में फ्री घख भादाम खुंपरा इसका पेस्ट बनाके प्यास लाल करके अध्रकलेसन भून के फिर ये दालना उसे। सो पोईयोन मूखुड़पान। थोड़ा तेल दालके थोड़ा गोल्डन भूमपत। नूने यानकी बांडली वेडक काले। अंधुलो मनों मुंदे तरिकि पेट्ट कुनना शल्जम अनगा मुल्लंगी मुख्कलनी वेइचि पककक पेट्टको वाले। अंटे मनों इस शेब्बेड्हेक अनन व्यंजन विसेशानिकी मुल्लंगी मुख्कल रुचि आपादिस्तना वनमाटा। प्रती नॉन्वेज वेजननाने की इलावोका कायगूर कलपड़ों पस्चमासी आवंटरी तिको का प्रत्येकमेन अमस्यम। अब दही में दही का पेस्ट बनाना उसमें बादाम, खशखष, खोपरा ये सब थोड़ा-थोड़ा मिलाके, ग्रेवी बनाके, प्याज लाल करके, अद्रकलसन भून के, थोड़ी मिर्ची, हल्दी दालके उसमें ये ग्रेवी को दाल देना। डालके, अद्रकश भूनना, वो ते ऐसा भूनने जाना कि ये पूरे तेल का रौगन उपरा जाया। पूरा भूने जाना, फिर उसके बाद पानी छोड़के उसको कलने को रखना, उसमें कोफते छोड़ना, चल जम मटर सब दाल के ये बनाने ने के बाद, फिर कोफते छोड़के ओकर, थोड़ा कच्चा गोश मिला के, ग्राइंडर में पीसते दोनों मिला के, उसमें लेश याज लाल करो, इपड़ा अधे नूनेलो, उल्ली पायल वेंट्स कोवाले, थोड़ा दोरगा, थोड़ी चले बसो जाती, थोड़े कोफते ले रहे ने, गोल्डन ब्राउन करना है, अध्रक लसन धालो एक दो चम्चे, अंधिलो अध्रक लसन लेदा अल्लाम विल्लुली, देन, बेसिक रुचिकार कालु, अल्दी थोड़ी दालो, थोड़ी ओर दाल, मटर दालो, के भू मटर है और ये हरा मसाला दालो, अधि कोंचें कलिये दिपी भटानेलो हरा मसाला वेश कोण्डे, थोड़ा तेज करके भू मटर फिर स्लो कर दो पहले जही पेस्ट बनाओ, आ तरवात पिरुगु मिक्स, उसमें दाल के पेस्ट बनाओ, अब उसका पेस्ट बनाओ, आ पेरुगुलो बादाम पप्पु, गसगसालू, कोब्बर पोड़ी उन्टन्दे, अधि बाणलीलो रोगन परंचे एंडे, तेल का रोगन आए तक भून्ना उसको, तोड़ा खत्पत्पक्ना शिरू होत्ता ना जब ये प्योरी दालो उसकी, टमाटे, बगार लो रुचिकारकाल अन्नी पड़्ड तरवात रोगन उत्तुन्दे, रोगन कोँचम वे इंचिन पिम्मटा टमाटा प्योरी जत चे एंडे, राजल रोजल लो टमाटाल उडिकिन्च कलिपे वारू, पुरा भगारा ने दियो, रोगन तेल गाय तक घुनू, नम्मक तो पूछ नाच्चा, इसमें थोड़ा कोत्मीर पूदीना भी जालू, रोगन लो पच्चमिर्ची कोत्मीर पूदीना एक्स्टारूची, इप्ड़ अंधुलो मनुँ इद वरिक्के वेड़ा, पेंच पिट्टकुन्न मुलंगी मुक्कल वेसी आरूचुलों जुर्र कोनी वाण्डे, आह, ग्रेवी मोत्तम रेडिया इंदे। अब्भुने जान्देओ, तब तक कोफ्ते तलके निकालना, कोफ्ते तलके उसमें छोणना उपर से, वोयल्ड मीट में अद्रक, लैस, लैसन, गरम, मसाला, हल्दी, मिर्ची। इक अंदुलों मटन लेदा मामसम विसेशन जतावत्तुन्दी। ये सब मिलाके उसको ग्राइंट करना। मटन इकड़ खोफ्ता रूप मेत्ततुतन्दी। ये अब उबला हुवा चनिकी दाल दाल के ब्रशर कुपक्कर में उबाल के गोश रख दिये, कच्चे गोश कूँ। अब इसमें थोड़ा कच्चा गोश मिलाना। ये कोफ्ताल मिदा व्यागरे कुटुम्बं संतक्कम होंदी। वैगरे कुटुम्बानिकी वाल्ड वन्टकी हैदराबाद लो येनिमी दिताराल चरित्त्र होंदी। लेस पढ़ती उसमें। लेस पढ़के कोफ्ते टुट्टे नी साबीत अच्छे तले जाए। अंदुलो कोच्चम पच्चि मामसं कलिपते अधि बैंडिंग एजेंटला पण्चेस तंदे। वेइंचिन लेतमामसं मुख्कलक्की प्रैमरी रुचिकार कालवेसी कोफ्तालकोसं मेत्तगा गरैंट चेसको वाले। एद्रावादी खाना जल्दी नी बनता उसको भूद भूनना पड़ता अच्छा नहीं तो उसमें टेस्ट नहीं आता। हैदरावादी खाना जल्दी नहीं बनता उसको भूनना पड़ता टाइम लगता और जब तक भूने गया अच्छा नीपका उसमें टेस्ट नहीं आदा इलोगा कोफ्ताल को समु मामसम मिक्स रेडी आई पएंदे गोश के बॉल्स बनाओ कोफ्तालू कीमा उंडले अब यह जो बॉल्स बनाके रखे वो पूरे डीप फ्राई करके निकाल तो कोफ्ते तल के डीप फ्राई करके निकाल तो पानी दाल के ठोड़ा खॉलने के लिए इसको रग देना डीप फ्राई करना इपड़ु आ खोफ्तालनी तलाई इन्चवले कोफ्तो डीप फ्राई अवाज मात में अगर कोफ्ते छूटे बनाए तो नहीं आते कोफ्ते बड़े रहना डीप फ्राई अइन कीमा उण्डलो इपड़ु शब्बे डेक व्यंजन परमावताई कासीप कलियेदी पी कोंचनसे पोदलेस्ते शब्बे डेक रेडियाई पोत्तोंदे देन प्लेटिंग अण्ड कनलको आरकिम्पू कर दोड़े हे पोत्तोंदे आरकिम्पू झाल झाल झाल